Hello everybody welcome to the video series or the video session so interview preparation के लिए interview guidance program IGP से जो है वो we have started a video series ठीक है तो इसके अंदर सबसे पहले हमने जो है वो transcript analysis किया था हमने देखा था कि किस तरह से जो है वो सवाल पूछे जा रहे हैं किन theme से जो है वो सवाल पूछे जा है और इस series के अंदर हम एक मुद्दे के ओपर एक विशे के ऊपर बात कर रहे हैं कि India के अंदर migration किस तरह से ही इंडिया के अंदर migration का क्या pattern रहा है किस तरह से migration क्या से चलती रही है पहले settlers कौन आये थे बात में दूसरे कौन थे तीसरे कौन थे मैंने यह देखा है कि at least 25% probability रहती है कि यहां से कुछ ना कुछ सवाल जो है वो आपसे पूछा जाएगा हमने transcript analysis किया था transcript analysis में भी हमें यह जो है वो आपके पास जो है वो पता चला था कि eventually there are some topics जो की पूछे जाते हैं कुछ तो आपके पास personalized topics होते हैं जैसे for example आपकी understanding क्या है anthropology क्या है anthropology से समझते क्या हो anthropology आपने रखी क्यों है एक्सेटर एक्सेटर ऐसे कुछ topics होते हैं then there are certain fixed topics जो की news में भी होते हैं और news के साथ साथ आपसे यहां पे भी पूछे जाते हैं ठीक है उसमें से एक जो topic है वो migration का topic है ठीक है और migration के topic को समझने के लिए comprehensively समझने के लिए हमने in headings के अंदर migration को जो है वो divide किया था पिछली वीडियो के अंदर मैंने in headings को बहुत briefly बताया कि in headings के अंदर क्या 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 काम किये जाएंगे क्या क्या चीजों को हम पढ़ेंगे ठीक है चलिए पहली heading को उठाते हैं the first modern human settlers तो एक जो है वो सबसे पहली जो एक debate है वो यह है कि जो पहले human settlers आए हैं इंडिया के अंदर आए है वो उनकी जो है वो dating क्या है वो कब आए है वो जो है वो टोबा blast से पहले आए है या फिर टोबा blast के बाद आए ठीक है टोबा वॉलकैनिक अरॉप्शन आपके पास एक जावा पैनिनसुला के ऊपर जो है वो एक एरॉप्शन हुआ था साउथ इस्टेशिया के अंदर जो है वो इरॉप्शन हुआ था बहुत बड़ा एरॉप्शन था और यह माना जाता है कि कुछ सालों के बाद रीकिंट बर समाव अनदर अब बसवर्चाड नेखे एक डियर वॉप्शन को वैशी व्यूलकैनिक बिल्डर को अप्छेल नहीं जाकते हो It leads to extinction, ठीक है, तो अब, because it was again a very important incident that happened, Toba volcanic corruption बहुत important incident है, तो आपके पास Toba catastrophe, it took place between 69,000 to 77,000 years ago, ठीक है, अब इससे पहले आये थे लोग या फिर इसके बाद आये थे, लोग जो है, जो पहले human settlers थे, देखिए, एक बात clear है कि पहले human settlers की जो ethnicity है, वो कौन थे, कौन नहीं है, उनके बारे में हम अभी तक कुछ नहीं कह सकते, कुछ क्यों नहीं कह सकते, because जो पहले human settlers आये थे, उनके हमारे पास DNA samples available नहीं है, ठीक है, these are just hypothesis, यह सिर्फ ideas हैं, कुछ hypothesis हैं, जो हम draw कर रहे हैं, ठीक है, so कुछ लोगों का मानना है कि वो जो है, वो पहले आये हैं, जैसे आपके पास जो है, वो माइकल पैटरा गलिया का मानना है, कि वो जो है वो पहले आये हैं, क्यूंकि जवालापुरम के अंदर आंदरा परदेश में, प्री टोबा dispersal tools पहले से जो है, वो कुछ stone tools जो है वो available है तो माइकल पैटरा गलिया एक हिसाब से जो है वो मानते हैं उनका ये मानना है उनकी ये सोच है कि human settlers जो है वो इंडिया के अंदर टोबा ब्लास्ट से पहले पहुंच गए लेकिन eventually टोबा ब्लास्ट के कारण बहुत सारे human settlers जो यहां पे रह रहे थे even 77,000 years ago उनसे भी पहले जो रह रहे थे यहां पे उनका extension हो गया और extension की वजए से बहुत कम human settlers जो है वो बहुत सारों का extension हो गया लेकिन फिर भी कुछ बच गए ठीक है उन्हों ने जो है वो कुछ अंडेमान आइलेंडर्स की population को या फिर ऐसी कुछ populations को जो आपके पास आज भी tribal के अंदर available है ऐसी कुछ populations को जो है वो उन्होंने री पापुलेट किया उन्होंने जो है वो पापुलेट किया यह एक thesis जो है वो काफी हद तक आपके नर्मदा मैन के साथ भी जो है वो जुड़ी हुई दिखाई देती है ठीक है नर्मदा मैन के साथ किस तरह से यह जाता है अगर हम नर्मदा मैन को जो है वो आर्क होमो सेपिन की तरह जो है वो मानते हैं वो नर्मदा वैली के अंदर जो है वो बसा रहता है और नर्मदा वैली के अंदर जो आपके पास जो है वो रीसेंट रिसर्च इस है नर्मदा वैली के अंदर आपके पास दो तरह के नर्मदा मैन पाए गए है एक नर्मदा मैन जो है वो पाया गया है जिसकी हाइट लंबी है medium to long हाइट है and then तो दूसरा नर्मदा मैन पाया गया है वो जिसका जो stature है और जिसके जो physical traits है वो ऑंगे ट्राइब अंडेमान आइलेंडर जैसे है तो हम किसी ना किसी तरह से Michael Petra गलिया की जो है वो इसी link के साथ जो है वो सोच आगे बढ़ती है कि जो पहले human settlers थे वो नर्मदा वैली के अंदर आए ठीक है वो जो है वो उपर से होते हुए शायद अरेबिया से होते हुए कैसे भी करते हुए वो जो है वो नर्मदा वैली के अंदर आके बस गए और नर्मदा वैली के अंदर आने के बाद जो है वो देर वाज टोबा ब्लास्ट फिर उसके बाद जो है वो टोबा ब्लास्ट हुआ ठीक है तो टोबा ब्लास्ट जो है वो उसके बाद हुआ और टोबा ब्लास्ट के अंदर भी आपके पास जो है वो देर बर सर्टन कुछ आपके पास जो है वो उनकी हैबिलेशन रही शायद उन्होंने पिट ड्वेलिंग्स की कुछ भी किया उन्होंने एक हैबिलेशन की और हैबिलेशन करने के बाद जो है वो टोबा ब्लास्ट को कईयों ने सर्वाइव किया, although the toba blast, it would have been a bottleneck, वो जो है, वो bottleneck की तरह होता होगा, तो वो जो है, वो एक bottleneck की तरह, जो है, वो टोबा ब्लास्ट ने act किया, और दीरे-दीरे जो है, वो छोटे on the other hand, जो दूसरा school of thought है, वो epenzler का जो है, वो school of thought, वो कुछ इस तरह से कहता है, उन्होंने जो है, वो आपके पास जो DNA mutation है, haplogroup L3, उसको जो है, वो उन्होंने study किया है, और उनको study करते हुए, उन्होंने कहा है, that it is about, ये जो आपके पास, out of Africa, ये जो mutation हुई है, it was about 60,000 to 70,000 years ago, ठीक है, इतनी पराणी जो है, वो ये mutation दिखाई देती है, और ये mutation जो है, वो आपके पास इंडिया के अंदर भी आई है, and eventually, इस mutation की वज़े से, हम ये मानते हैं, epenzler जो है, वो ये मानते हैं, कि haplogroup L3 mutation की वज़े से, कि हम जो है, वो about 70,000 years ago, जो पहले human settlers थे, वो 70,000 years ago, जो है, वो यहां पे आए, और यहां पे आके जो है, वो settle हो गए, ठीक है, obviously, they are few years after the Toba Blast, Toba Blast के कुछ साल पहले की ही, ये जो है, वो बात है, ठीक है, so आपके पास जो है, वो this is how they came, वो जो है, वो आपके पास इस तरह से अफरीका से बाहर जो है, वो आए है, so these are the mutations, ये जो है, वो mutations लिखी हुई है, सारी, ठीक है, तो haplogroup L3 mutation जो है, वो यहां पे जो है, वो होती है, और eventually, they also repopulated Eurasia, और फिर जो है, ये वापे से फरीका के अंदर चले जाती है, क्योंकि ये देखो, ये एक root बन गया, अब ये root बन गया, अब आपके पास इस root से migrations होती रहेंगी, और haplogroup L3 जो है, वो इस root के उपर जो है, वो पाया गया है, obviously, these are the ancient DNA, आज आपको नहीं मिलेंगे, आज तो जो DNA है, जो, these are the ancient DNA samples, तो L3 जो है, जो mutation जो है, वो इसके around, इस root के उपर जो है, वो मिला है, और अगर हम उसकी dating करें, that is around, अब dating कैसे की जाती है, देखो, जो DNA पड़ा होता है, जैसे हमने दांतों के अंदर से जो है, वो DNA निकाला, तो जो DNA पड़ा होता है, it keeps on changing, थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा थोड़ा-थोड़ा चेंज करता है, ठीक है, it is not like RNA, जो एकदम से deconstruct कर जाता है, ठीक है, ये चेंज करता रहता है, धीरे-धीरे-धीरे-धीरे वो जो है, वो बाद में आये हो, ठीक है, तो इसका जो है, वो impact क्या हुआ है, so it has been hypothesized that the Toba super eruption, जो कि about 77-69,000 years ago हुआ, या फिर mean लगा, निकाल लेते हैं, 74,000 years ago हुआ, इसने Central Indian Forest को destroy कर दिया, ठीक है, तो Central Indian Forest को destroy कर दिया, इसकी वज़े से, जो human population इंडिया में बसी भी होगी, वो human population जो है, वो निश्ट होगे, ठीक है, जो पिछले 1000 जा फिर 1500 साल पहले जो है, वो वहाँ पे बसी भी होगी, नर्मदा वैली के अंदर बसी होगी, Central Indian Forest के अंदर बसी होगी, या फिर जो है, वो अंदरा प्रदेश के Forest के अंदर बसी होगी, उसको जो है, वो destruction होगी, वो जो है, वो खतम होगी, इसी वज़े से, जो Indian, जो एक ancient DNA samples है, उनकी density कम मिलती है, ठीक है, एक तूर, there are certain political reasons also, जिसकी वज़े से हम इस चीज़ को allow नहीं करते हैं, ठीक है, सरकार इस चीज़ को जो है, वो जादा allow नहीं कर रही है, ठीक है, जो DNA sampling वगरा जो भी होई है, आपके पास वो रखी गड़ी के अंदर भी है, बाकी sites के अंदर जो है, वो कुछ नहीं हुआ, ठीक है, तो एक तो है कि सरकार भी allow नहीं करती, दूसरा जो है, वो आपके पास जो है, वो present जो क्या कहते हैं, कि जो एक उसके बावजुद भी जो एक DNA density है, इंडिया के अंदर जो ancient DNA की density है, वो नहीं मित्ती है, ठीक है, तो आपके पास जो है, if true this may explain the appearance of the bottleneck in the human population, ठीक है, तो आपके पास 50,000 से लेके, एक साल पहले जो है, वो आपके पास इंडिया के अंदर खास करके इस particular period के अंदर जो human population है, वो बहुत कम रहती है, genetic diversity जो है, यहां पे बहुत कम रहती है, probably because of this bottleneck, क्योंकि पूरा forest तबाह हो गया है, ठीक है, volcanic winter चल रही है, तो यहां पे भही, इंडिया में इतनी बरबादी हो चुकी है, उस time के उपर, तो कौन रहने के लिए आएगा यहां पे, on the other hand, इस particular, अगर हम 50,000 से लेके, एक साल, एक लाक साल पहले, अगर हम ब्रिटेन की बात करें, ब्रिटेन में जो है, वो अबादी बन रही थी, क्यों अबादी क्यों बन रही थी, because the environmental conditions, they were conducive there, लेकिन यहां पे कोई ऐसा है नहीं, environment conditions जो है, वो conducive नहीं है, ठीक है, तो आपके पास जो है, वो इसकी वजए से, यह टोबा ब्लास्ट की वजए से, eventually जो एक deer ने, या फिर जो एक genetic diversity होनी चाहिए थी, इंडिया के अंदर, वो उस time के ऊपर जो है, वो ancient diversity जो है, वो नहीं बन पाई, ठीक है, because of the environmental conditions. So, Michael और Michelle Petra गलिया जो है, वो मानते है, after the event, these first Indians left no trace of their DNA in the present humans, ठीक है, तो present humans के अंदर इनके जो है, वो DNA का कोई trace जो है, वो नहीं मिलता है, तो वो इदर उदर जो है, वो चले गए, कुछ हम मानते हैं कि शायद उनके DNA का कोई trace जो है, वो undemand islanders के अंदर कुछ ना कुछ जो है, वो मिल जाए, ठीक है, तो इसकी वज़े से भी, आज क्योंके इनका कोई trace नहीं मिलता है, इसकी वज़े से भी, इनकी ethnicity के बारे में कौन थे ये, कौन नहीं थे, हमें जो है, वो जादा पता नहीं है, तो इसी लिए हम मान लेते हैं, हम मान लेते हैं, मैं शब्द जो बोल रहा हूं, उसको बड़ा गहराई से सुनिये, तो इसी लिए जो है, वो हम ये मान लेते हैं कि जो नर्मदा मैन है, नर्मदा मैन से ही आगी कुछ evolution हुआ, जो evolution तोबा blast में लोग जिन्दा रहे और आज हम, again this is our hypothesis और आज वो onge tribe के अंजर अपने आपको represent कर रहा है, ठीक है, हो सकता है कि ऐसा कुछ हुआ हो, DNA जो है, वो change कर गया हो, mutate कर गया हो, we are not able to classify ठीक है, हम जो है, वो अच्छे से इस चीज को recognize भी नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए उनकी ethnicity city के बारे में कोई टिक नहीं करना, वो कहाँ से आए थे, कहाँ से नहीं आए थे, हमें जो है, वो इसके बारे में कोई clarity नहीं है, ठीक है, ना ही हमें ये पता है कि वो कब आये हैं, हाँ toba blast के, या पहले आए या बाद में आए, toba blast के अराउंड ही आई हुआ, इंडिया के अंदर, ठीक है, लेकिन हमें कुछ पक्का पता नहीं है, that who they are, ठीक है, so University of Oxford, अगें, पैट्रागलिया की ही, जो है, 2009 के अंदर रिसर्च है, so उन्होंने यही हाइपोथाइज किया, that तक यह जो आपके पास कुछ humans, जो है, वो इस catastrophe को survive कर गए, अगर हम Pompey-like excavations, यानि कि जो है, वो extensive excavations करते हैं, तो हमें कुछ हो सकता है, मिल जाए, ठीक है, यहाँ पे, so however, the human fossils have not been found from this period, ठीक है, तो हो सकता है कि इस जादा fossils नहीं मिले हैं, तो हो सकता है कि आपके पास, जो है, मैकले और पोश कहते हैं, हो सकता है, शायद post-toba ही मिल, बने हो वो, ठीक है, so, इसी से जो है, वो हम post-toba की जो है, वो कुछ dispersal theories को जो है, वो देखेंगे, अब देखो, pre-toba, Oxford University कहती है कि, there were, कुछ आपके पास pre-toba जो है, वो चीजें हुई, जिन्होंने, बेसिकली जो थे, वो टोबा blast में, कुछ लोग survive कर गए, और आज कल वो जो है, वो अंडे मान islanders के अंदर अपने आपको represent कर रहे हैं, या फिर, या फिर, वो जो है, वो धीरे, धीरे, धीरे करते, disperse हो गए, extinct हो गए, ठीक है, तो उनके बारे में, जो है, वो हमें, कुछ नहीं पता, फिर उसके बाद, एक और जो थे, अगर post-toba वो लोग आए हैं, तो वो किस तरह से आए हैं, ठीक है, जो हेपलो, जो आपके पास L3 DNA है, उसकी अगर हम root को देखें, उस root को अगर हम देखें, तो हमें क्या चीज़ देखने को मिलती है, तो हमें देखने को मिलता है कि यह migration है, वो सतर हजार से लेके पांच हजार साल जो है, वो इसके बीच में जो है, वो हुई होगी, ठीक है, तो उन्होंने जो है, वो Red Sea को क्रॉस किया, और Red Sea में, अरेबिया से होते हुए, वो जो है, वो इंडिया तक जो है, वो पहुंचे ह जो है, वो यह लोग जो है, वो पहुंच आते हैं, ठीक है, गुजरात और नदरन इंडिया के अंदर थोड़े बहुत जो है, वो पहुंच आते हैं, सो जैनेटिक, जैनेटिस स्पैंसर वेल्स से दाट अर्ली ट्रैवलर्स देफ फॉलोड दी सदरन कोस्ट लाइन ऑफ कुछ उसी मेंसे जो है, वो शिरी लंका में जो है, वो पहुंच आते हैं, अगें दिस इस हाइपोथिसिस, यह एक हाइपोथिसिस है, ठीक है, शिरी लंका में इसी चीज़ को डिफाइन करता हुआ, या फिर इसी चीज़ को रीप्रेजेंट करता हुआ, वी हैव दा बालं गोड़ा मैन बालंगोड़ा मैन बेसिकली जो है वो शेरी लंका के अंदर प्लेस है उसी नाम के उपर बालंगोड़ा मैन रखा हुआ है नाम इसका तो यह जो है वो 28 28,000 साल पुराना है ठीक है तो अब बालंगुटा मैन जो है वो इतना पुराना है 28,000 साल पुराना है तो हमें जो है यह हमने hypothesis बनाया कि अगर पोस्ट टोबा कुछ आपके पास migrations होती है तो यह migration जो है वो coastal plains को follow करते हुए इंडिया की coast line को follow करते हुए श्री लंका में पहुंच गया और फिर जो है वो एक branch जो है वो आगे चलके जो है वो चलती जाती है जावा सुमात्रा यह जो पैनन सुला है उसके उपर जाती है और फिर आगे चलके वो जो है वो Australia को repopulate कर देती है Australian Aboriginal जो है वो बन जाते है ठीक है अब यह चीज इतनी ज्यादा दिल्चस्प क्यों है दिल्चस्प यह चीज इतनी ज्यादा इसलिए है क्योंकि original जो आपके पास Australian aboriginals है और जो radiation man है उसके अंदर भी जो है वो आपके आपको उसकी जो करेनियम वॉल्ट है उसके अंदर जो है वो आपको similarities मिलती है तो अगेन यह चीज जो है वो इस चीज को back करती है कि radiation man की धीरे-धीरे जो है वो migrations होती गई और migrations इस तरह से हुई है आपके पास coastal आपके पास western जो इस्टन अफ्रीका है इस्टन अफ्रीका की को से Red Sea को पार करते हुए वो लोग जो है वो अरेबियन पैनिसुला और आप पोस्ट को उन्होंने follow किया है पोस्ट को follow करते करते fishing वगएरा करते करते वो इंडिया के अंदर आ गया है Pause वो फॉलो करते करते है ठीक है, तो आपके पास जो है, जो West Eurasian Ancestry है, वो आपके पास it dates back to 40,000 years ago, वो 40,000 साल पुरानी है, तो एक hypothesis ये भी है, कि हो सकता है कि अब देखो ये root बन रहा है आपके पास, ठीक है, you have this root, कि आप जो है, वो 70,000 से 50,000 साल पहने, जो है, ये इस तरह से जो है, वो आप migration कर रहे हो, migration ऐसा नहीं होता है, कि आप एक direction के अंदर move करते जा रहे हो, जब आप migration roots बनाते हो, तो इसका मतलब क्या है, कि you will move to and from, आप इस तरह से move करते रहोगे, ठीक है, migration का ये मतलब नहीं है, अब देखो, बिहार से पंजाब में लोग आते हैं, इसका मतलब ये थोड़ी तो छुटी मिनाने के लिए जाएंगे रही, या फिर पंजाबी कभी बिहार मिन जा सकते, ठीक है, migration का मतलब है, now you have jogged out a route, आपके पास अब एक route बन गया, ठीक है, अब आप उस route में to and from चलते रहोगे, ठीक है, तो कुछ चीजें जो हैं, वो आपको ये भी मिली हैं, कि आपके पास there are evidences of the west eurasian ancestry, और that dates back to the 40,000 years ago, ठीक है, इतनी पुरानी जो है, वो कुछ traces जो है, वो यह theses ये भी मनता है इससे, कि टोबा के बाद जो है, वो आपके पास west eurasian ancestry जो है, जो आपके पास जिसको आज कल हम Caucasian ancestry कहते हैं, वो जो है, वो हो सकता है, शायद उसका origin जो है, वो south asia के अंदर हुआ हो, ठीक है, so it is argued that, in the early paleolithic population, it contributed to both, early paleolithic ये वाली जो population है, इसने Europeans को भी contribute किया, यही mutations, Europeans के अंदर भी देखने को मिलते हैं, Australian aboriginals के अंदर भी देखने के मिलते हैं, और ये आउट ये जो है, वो इंडिया के आस पास चलते हैं, तो हो सकता है, कि आपके पास जो है, कुछ mutation जो है, वो South India के अंदर, या फिर South Asia के अंदर जो है, वो active रहे हो, और ये mutation जो है, वो West Asia के अंदर भी पहुंच गए, Australian aboriginals के अंदर भी पहुंच गए, और South East Asians के अंदर भी पहुंच गए, ठीक है, और ये बातें जो है, वो सारी जो है, वो कब की है, it is after the toba blast, toba blast के ठीक है, ठीक है, तो अब तक जो है, वो हमने क्या picture बनाई, पहले जो India के अंदर आने वाले लोग थे, वो कैसे थे, दो debates है, कि इंडिया में जो लोग आए, वो आपके पास जो है, वो किस तरह के थे, पहली debate जो है, वो पहली जो एक थियोरी है, पहली थियोरी ये कहती है, कि इंडिया के अंदर जो लोग आए हैं वो प्री टोब आए हैं ठीक है और ये थियोरी जो है वो कही ना कही नर्मदा मैन के साथ जो है वो मिलती है नर्मदा मैन के साथ जो है वो साथ जो है वो चलने की कोशिश करती है ये थियोरी बेसीकली क्या कहती है कि पहले से ही वो लो कुछ लोग तो यहां पर ही एक्सिंट हो जाते हैं कुछ लोग यहां से जो है वह आगे चलने की कोशिश करते हैं और जैसे ही वह अंधरा प्रदेश के पास पहुंचते हैं या फिर थोड़ा सा नीचे की जाने की कोशिश करते हैं तब जो है वह टोबा ब्लास्ट हो जाता है टोबा ब्लास्ट के कारण इतना जादा डिस्ट्रक्शन होने के कारण पूरी वनस्पती जो है वो तबाह होने के कारण फॉरस तबाह होने के कारण बहुत कम लोग ही जो है वो बच पाते हैं ठीक है फिर उसके बाद बहुत कम लोग बज़ पाते हैं जो टोबा ब्लास्ट को सर्वाइव करते हैं इतने साल जो है वो निकालते हैं इनके अंदर इन ब्रीडिंग होती है इन ब्रीडिंग की वज़े से जो नर्मदा मैन वाले जो छोटे-छोटे ट्रेट्स हैं हाइट छोटी होना कलविकल बोन्स की युझीकनेंस होना नाइंथ रिब की कुछ युझीकनेस होना थर्टीन बहुत लोगों ने इस चीज से खारज़ बो Geme, sides मिलते तो हैं लेकिन बहुत लोगों ने इस चीज से को part CLU को सुदिन हो गई कि तक्रीबन 1500 लोगों ने क्या किया कि Red Sea को क्रॉस कर लिया 70,000 साल पहले तो 70,000 साल पहले वह Red Sea को क्रॉस कर लेते हैं फिर Red Sea को क्रॉस करने के बाद eventually वह coastal area से होते होते इंडिया के अंदर enter करते हैं तो इंडिया में South India में वह पहुंचते हैं South India से दे डाइवर्ट कुछ लोग जो है वो श्रीलंका की तरफ चले जाते हैं साइजरंड में चले जाते हैं कुछ लोग जो है वह अस्त्रीलियन अपरीटनल वहां पे चले जाते हैं ठीक है यह बात जो है यह होते होते 70,000 साल से यह जो है वो चीजे बनती हैं 50,000 से 40,000 साल पहले ठीक है और 40,000 साल हीπό उमर है वो आपके पास एयर्य है जब आपके पास जो है वह वेस्ट यॉरेशिया ancestry के कुछ components जो है वो हम मानते हैं कि Caucasia के अंदर जा फिर आपके पास बंते हैं तो कहीं ना कहीं यह चीज जो है वो इसके साहथ भी linked रहता है कि हो सकता है कि जो Southern Asia है सदरन एशिया के अंदर जो है वो लोगों के अंदर कुछ ऐसी mutations हुई कुछ हैसे जो है वो नई चीजे बन जिसने एक जो है वो जो है वो वेस्टन यूरेश्या को भी रिप को भी पापुलेट किया को थे इंडिया शिरी लंका को भी पापुलेट किया जो आपके पास घो इस्टन एशिया है, उसको भी पॉपुलिट किया, जो ऑस्टेलिया है, उसको भी जो है, वो इन्होंने पॉपुलिट किया, ठीक है, so it becomes the base, अब बेस जो है, दिक्कत यहां पर क्या है, कि बेस बहुत छोटा है, ठीक है, बेस बहुत छोटा है, और आज की एथनिसिटी के यह लोग जो है, वो मैच नहीं कर रहे हैं, ठीक है, आज का अगर हम मैं रेशियल कंप्लेक्स की किसी की बात करूँ, तो यह लोग जो है, खास करके जो इंडिया का रेशियल कंप्लेक्स है, उसके साथ जो है, यह आर्के को मुसिफिक हैं, जिनकी हम बात कर रहे हैं, यह ज चलिए, चलिए, thank you very much, hope you enjoyed the lecture, thank you.